हुआ है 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 वेल्कम को माई चैनल ऑनलाइन क्लासेज बाइ सुनिल साथ मैं सुनिल कुमार आज की इस वीडियो में हम डिसकसन करेंगे ऐल्गेब्रा नकलाब भीजगनित के बारे में तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि बीजगनित होता क्या है यह से ले सकते हो अध्यात का मान करते हैं इसमें करन के दिवारा तुसे बोलते हैं हम बीजकनित या एल यव्रा में सबसे पहले तो में बात करेंगे इनके जो धनात्मक कतर रनात्मक चिन्नों के बारे में दनात्मक रनात्मक चन्नों के जो बारे में हम बात करेंगे तो सबसे पहले पहला टोपिक है इसका दनात्मक तथा रनात्मक चन्नों के नियम हम सबसे पहले बात करेंगे प्लस को खुना करेंगे प्लस तो आएगा यहां पर प्लस उसके बाद हम दूसरे की बात करेंगे दूसरे नियम के बारे में माइनस को जब मैं माइनस से गुणा करूँगा तो क्या आता है माइनस प्लस को मैं प्लस से गुणा करूँगा तो प्लस आएगा और माइनस को जब मैं माइनस से गुणा करूँगा तो माइनस आएगा तीसरे नियम के बारे में बात करता हूँ कि प्लस को गुणा जब मैं माइनस से करूंगा तो यहां पर आएगा माइनस को मैं माइनस से गुणा किया तो कितना हो प्लस आता है माइनस को माइनस से गुणा करूंगा तो क्या आता है प्लस आता है और प्लस को प्लस से गुणा करूंगा प्लस आएगा प्लस को माइनस से गुणा करूंगा माइनस आ जाएगा और चौथा नमबर का आएगा माइनस गुणा प्लस बराबर होगा माइनस इसी प्रकार से हम देखते हैं भाग के बारे में जैसे फिट नमबर प्लस में प्लस की संक्या में मैं प्लस की संक्या का भाग दूंगा तो सं संख्याइब छात कि श्बास नियम प्लॉस में वहा वह दो गागा माइनस कट यहाँ पे माइनस यह क्या होगे धनात्मक तथा रेनात्मक चिन्नों की नियम होगे क्या होगे धनात्मक तथा रेनात्मक चिन्नों की नियम अब हम बात करते हैं इसके बाद घातांग की नियम के बारे घातांग का नियम घातांग की नियम ठीक है तो घातंक नियम क्या होता है घातंक नियम में कोई भी संख्या दिया हुए एक ही घात N बराबर X यहां पर A A हमेशा क्या होता है आधार A बराबर क्या होगा यहां पर आधार N क्या है इसके घात तो N बराबर हो जाएगा घात और एक्स क्या यहां पर फ्राप्त संक्या अब इसके बारे में हम बात करते हैं सबसे पहले जो नियम आता है यदि आधार समान होने पर आधार समान होने पर गातों को जोड़ देते हैं गातों को जोड़ देते हैं इसका मतलब यह हुआ एकी गात एने डॉट एकी गात एम तो यहां पर दोनों तरह आधार समान है एकी गात एने और एकी गात एम है तो एक टोटल की गात क्या हो जाएगा एन प्लस एम तो यह हो गये उसके बाद मैं दूसरी की बात कर रह हूं अब यहां पर मैं देखता हूँ कि आदा गातों को हम जोड़ देने आप देखते हैं, यहाँ पे A की घात N में मैं भाग दूँगा, A की घात M का तो यहाँ पे जो मैं नीचे वाले हर वाली संख्या को ऊपर लेके जाओंगा A, M एकी घात M है, इसे जब मैं अंस के पास लेके जाओंगा तो घात हो जाती है, माइनस यहां पर आदार समान है तो गातों को हम जोड़ देंगे पहले किस तरह इस तरह के से हम तीसरे नियम के बारे में बात करते हैं A.B और इसकी घात यहां पर कोई N है यहां पर मैं लिख सकता हूं A की भी घात N होगा A.B की घात N होगा इस पूरी की घात क्या है N है A.B की घात क्या है आपे N है यह होगा इसके बारे में हम बाद में बात करते हैं अगले उसके फूर्ट के बारे में बात करते हैं यदी किसी संक्या की यदी किसी संक्या की घात और इस पूरे की घात दी हुई हो तो हम दहतों को खुना कर देते हैं तो एक ही घात क्या हो जाएगा है एंग गुना एंग उसके बाद में पांच में नियम के बात करता हूं तो एक ही घात जीरो कोई भी संक्या हो दुनिया की कोई इसी भी संक्या हो यदी उसकी घात जीरो होगा तो हमेशा मान कितना होगा एक उसके बाद मैं बात करूं छटे नंबर की तो जीरो में यदि मैं किसी संक्या का भाग देता हूं जीरो में यदि मैं किसी संक्या का भाग देता हूं तो हमेशा क्या आएगा जीरो और फिर सात्वा नमबर का यदि किसे संक्या में जीरो का भाग दे दूँ मैं आएगा यहां पर अनंत इसे क्या बोलते हैं अनंत इंफाइनाइट भी बोल सकते हैं आप इसे यह इसके सारे नियम हो गये हैं फिर से मैं बोल देता हूं यदि आधार समान होने पर घातों को जोड़ देते हैं तो यहां पर एकी घात N है गुणा एकी घात M है तो बराबर क्या हो चाहिए एकी घात N प्लस M दूसरा एकी घात N वटे में एकी घात M तो उपर लेके जाएंगे माइनस हो जाएगा और आधार समान तो गातों को जोड़ दें यहां पर हम A गुणा B तो A B को गुणा करेंगे हम कोई संक्या जाएगी A B की घात क्या हो जाएगा N हो जाएगा यदि किसी संक्या की घात तो एकी घात एन है और इस पूरे की घात एन में तो दोनों घातों को गुणा कर देंगे किसी संक्या की यदि घात सुन्य हो तो हमेशा मान एक उता है जीरो बठे एक तो इसका मान जीरो होगा जीरो में यदि किसी भी संक्या का हम भाग दे जैसे हम कोई भी देख सकते हैं